अगर आपको वेट लॉस से फैट लॉस करना है और समझ नहीं आ रहे कि क्या एकसेस करें तो यह वेडियो एंट तक देखेगा आपको सब समझ आ जाजएगा नमस्ते आप देंगे रहें फिटनेस अंकल और आज हम बात करने वाले हैं कि वेट लॉस से फैट लॉस के लिए कार्डियो बेटर है या फिर वेट ट्रेनिंग बेटर है अब इस टॉपिक के में शुरू करेंगे सबसे पहले तो मैं यह पताना चाहूँगा कि पेपर पर फै आपको अगर वेट लॉस से फैट लॉस करना है तो आपको जितनी कैलरी आप खा रहे हैं उससे जादा आप कैलरी करने पड़ेगी अब यानि की कैलरी इन शुट भी लेस देन कैलरी आउट फिर आपका वेट लॉस या फैट लॉस होगा अब थेरोटिकली जो कार्डियो ए कर्डियो एक्सराइज आपकी कैलरी डेफिसेट में जादा कॉंटिविशन करती है तो उसमें जादा हेल्प करती है तो कार्डियो बेटर होना चाहिए पर लॉंग टर्म में यह चीज आप्टिमल नहीं मैं पताता हूं क्यों अब जब आप बहुत टाइम तक सिर्फ अब सर्फ वेट लॉस करते रहों मतलब सर्फ कार्डियो करते रहोंगे मसल बीड नहीं करोगे तो आप अच्छे नहीं दिखोगे और एक और रिजन है अब जब आप ओवर टाइम डेफिसेट बनाते रहोंगे तो एक एक्जेंबल के थुरू समझा लेता हूं अगर आपक Calories आपका जो Calories हो जाएंगे वह आपके डेफिसेट बन जाएगा 250 कैलोरी से चलो ठीक है अगर आप 2000 कैलोरी हो तो ही वो 250 डेफिसेट बन पाएगा पर अगर आप वेट टीणि करते हो तो वेट घरिंग समझानते है कि मसल बज़वल ब्सटम होती है अब अब मसल टिशू को arna हिआ रखने के लिए बौडिकों सरफ बोडी मी रखने के लिए उसको जपकरने केल्स का यह गशिस्ट खरने के लिए तो जब आप इती सारी मिसल कि भी अगर 75 अपर तो आपका मेटाबॉलिसम इंक्रीज होता है जो आप अभी 2000 खा खा रहे थे वह भी आपको मेटेनिस के लिए कुछ हो सकते है तो तो उसके बाद आपका यह जो डेफिसेट करना वह जादा एजी हो जाएगा लॉंग टर्म में कोई इतना फूड कोई इतना खाने रिफ्ट्रेक्ट भी नहीं कर पाता है यह मैंने बहुत लोग के साथ देखा है तो अब अप्टिमली अगर आपको फैट लॉस वेट लॉस करना है तो आपको कार्डियो भी अपने रूटीन में रखना चाहिए आपको व इस बार में समझ आ गया होगा अगर आप जानते हैं कोई इस वीडियो से बेनेफिट कर सकता तो यह वीडियो से शेयर करिए अगर आपको यह पसंद आई वीडियो तो इसको लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताए कि आप मिर से कौन सा और देखना चाहते हैं अब मैं आपसे मिलूँगा अगले वीडियो में तब तक हलें नमस्काइब